आपको ले चलते हैं प्राचीन रोमन समराज्य के एक कलंकित प्रथा की ओर ग्लैडिटियर की कहानी सुनाते हैं आपको ग्लैडिटियर एक तरह का हिंसक खेल होता था जिसका आयोजन सत्ता वर्ग अपनी प्रजा को खुश करने के लिए करता था इस खेल में इनसान के इनसान से जानवर की जानवर से या फिर इनसान की जानवर से खुणी भिडंद कराई जाती थी खेल रुपी युद्ध में जैसे रक्त की धार तेज होती थी स्टेडियम में मौजूद रक्त पिपाशु भीड उनमाद में नारे लगाती थी खून देखकर उन्हें खुशी होती थी, आनंद मिलता था नफरत और हिंसक उनमात की ये चरम पराकाष्टा होती थी सत्ता वर्क को इस खेल से खासा फायदा होता था आम जनता अपनी वास्तविक समस्याओं को भूल जाती थी और वो खून देखकर खुश हो जाती थी गलाडिटियर की इस हिंसक चाल, चहरा और चरित्र पर नजर जमाते हुए आप अपने आसपास के आज के महौल को देखिए सोशल मीडिया को देखिए, देश की टीवी चैनल पर चलते हुए उनमादी और भड़काओ डिवेट को देखिए, हर जगह नफरत, हिंसा, हुनमाद और जहरीले बोल हम सब के आसपास एक ऐसी भीड जो आगजनी देखकर आनंदित होती है जिखून देखकर खुशी मिलती है बुल्डोजर देखकर जो बुलंद आवाज में जहरी लेनारे लगाता है ठीक उसी तरह जिस तरह रोमन सामराज के हिंसक खेल ग्लैडिटियर में भीड लगाती थी अब सवाल उठता है कि आखिर ऐसा कैसे हो गया अपना जो हिंदुस्तान, शांती, सद्भाव और भाईचारे के लिए पूरी दुनिया में विख्यार था वो अचानक आख की लग्टों में कैसे घिर गया क्या ये केवल बीजेपी की पूर प्रवक्ता नुपुर शर्मा के बयान का नतीज़ा है मोधी सरकार के पिछले आठ सालों के कार्यकलापों को गौर से देखिए आपको इस तरह के हरसावाल का जवाब मिल जाएगा देश के प्रधान मंतरी कब्रिस्तान के साथ शमशान बनाने की मांग करते हैं कपडे के रंग देखकर धर्म विशेस के लोगों को पहचानते हैं उनका एक मंतरी गोली मारो माफ कीजिएगा आगे नहीं कह सकता मैं वो कहते हैं गोली मारो का नारा लगवाते हैं दूसरा मंतरी गांधी के हत्यारे गोडसे का महिमा मंदन करता है तीसरा मंतरी खुले आम अपने विर्योदियों को पाकिस्तान भेजने की बात करता है चोथा मंतरी भीड को हमला करने के लिए सीधे सीधे बोलता है बीजेपी की आईटी सेल हजारो करमचारियों की मदद से रोज जहरीले और नफरत से भरे फेक न्यूज सोशल मीडिया पर फैलाती है बीजेपी के उद्योगपती मित्रों ने जो चैनल जो न्यूज चैनल खरीदे हैं उन पर दिन रात हिंदू मुसलिम किया जा रहा है इतिहास के आईने में आज के कड़वे सच को छुपाने के लिए रोज एक नया विवात खड़ा किया जा रहा है सच तो ये है कि हिंदूस्तानी आवाम को हिंदू मुसल्मान में बाटने के लिए जो कुछ भी हो सकता है वो ये मौजूदा सरकार केंद्र सरकार कर रही है जिसके मुख्या हमारे देश के पुद्धानमंत्री श्री नरिम बोदी है वक्त हम जैसे लोगों के लिए निश्चित रूप से चुनोती पूर्ण है लेकिन हमें निराश नहीं होना है गांधी जी का ये देश कुछ हिंसक प्रवित्ती के लोगों के बहकावे में आकर कुछ वक्त के लिए जरूर गुमरा हो सकता है लेकिन हमारे हिंदुस्तान के बुनियाद में शुरू से शान्ती और सद्भावना रही है और आगे भी रहेगी जरूरत बस इस बात की है कि हम सब निराशा के इस माहाओल में उम्मीद की किरन जलाए रखें अपनी गंगा जमुनी तहजीब को बचाने के लिए जो कुछ मुम्किन है उसे करें नमस्कार